हेलो भाई, तो मैं आज इस बुक के ज्योमेट्री चैप्टर के अगले क्वेश्चन कराने वाला हूँ। तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। इस क्वेश्चन में दिया गया है in triangle A B C A and C are produce to point D. तो सबसे पहले एक ट्रायंगल बनाना होता है हमें, ये हमारा ट्रायंगल है। इसमें क्या बोला गया है, A and C, A B and A C are produced. A B, ये हमने ए बी प्रोड्यूस किया यहाँ से और ए सी प्रोड्यूस किया टू डी एंड ई, ये कर दिया गया। तो if the bisector of C B D, this angle and in this angle, इन उनके बाइसेक्टर कहाँ मीट कर जाते हैं, अगर इनको ऐसे बढ़ाते हैं तो ये मीट कर जाते हैं ओ पर। And this angle is given to us 57, और हमें बताना है एंगल ए किसके इक्वल होगा। आपको ये देखो पता होगा कि ये बी ओ सी जो होता है ना, बी ओ सी, ये थ्योरम होती है, बी ओ सी बराबर किसके होगा, 90 माइनस ए का हाफ, और यहाँ से बी ओ सी हमें कितना दे रखा है, 57 ए बाई टू, तो कितना माइनस करने पे यहाँ से कितना निकल के आएगा, तो इनको माइनस करेंगे यहाँ से निकल के आएगा ए बाई टू निकल के आएगा। 90 में से 57 जाएगा तो 60 घटा दो और 33 आ जाएगा। ठीक है, 60 घटा के 3 ऐड कर दो, 66 is our correct answer. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो आपको देखो ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी, ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या दिया है। इस क्वेश्चन में दिया गया है, छोटा कर देता हूँ इसको मैं थोड़ा। इस क्वेश्चन में दिया गया है P and P A and P B are two tangent from a circle, from a point outside the circle with centre O. तो सबसे पहले हमें क्या बनाना है, सर्कल बनाना है। This is a circle. अब आगे दिया है, अब ये भी टेंजेंट है और ये भी हमारी क्या है, टेंजेंट है। ये थोड़ी गलत बन गई है भाई, ये मान लो इसको थोड़ा आगे बढ़ा दिया, ये मीट कर गई टेंजेंट, दोनों के दोनों टेंजेंट कहाँ मीट करती है, पी पर। और ये पॉइंट ए है, ये है पॉइंट बी, और this is the centre O. ठीक है, A P B, A P B this is given to us 130, कि कितना निकल के आ जाएगा ओ ए यहाँ पर 90 डिग्री आएगा, क्योंकि जैसे ही सेंटर को और टेंजेंट वाले पॉइंट को मिलाएंगे तो 90 डिग्री का एंगल बनता है, ये भी 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। तो फिर ये क्या निकल के आ जाएगा, तो आपका ये क्वाड्रिलेटरल बन गया ना एक तरीके से, तो ये वाला कितना निकल के आ जाएगा, ये वाला एंगल हमारा निकल के आ जाएगा, ये वाला एंगल 180 माइनस थर्टी, क्यों 180 में से माइनस किया, क्यों-, क्योंकि सभी को जोड़ने पे 360 आएगा, तो 90 और 90 180, तो ये मिल गई 180 मिलकर ये दोनों बनाएंगे। अब ये, ये निकल के आएगा हमारा 30 डिग्री, ठीक है। वैसे ही अब हमें इन साइड को ज्वाइन करेंगे हम, तो हमें क्या निकालना है, ओ ए बी, हमें निकालना है ये वाला एंगल, ओ ए बी ए, ये वाला एंगल निकालना है। आप देखो इसको टारगेट करा करो, बीच वाला क्या दिया गया ए, तो आपको पता है ये दोनों, ये, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों इक्वल एंगल होंगे, इक्वल दोनों ही क्या होंगे इक्वल। ये एक्स है तो ये भी कितना होगा, एक्स होगा, और ये वाला 30 है, ये वाला 30 है, तो two x plus three thirty बराबर क्या आएगा one eighty. Sum of all angles of a triangle is one eighty, कितना आ जाएगा 150 आ जाएगा। गलत तो नहीं कर दिया भाई कहीं कहीं पे, सॉरी ये यहाँ पर गलत गड़बड़ हो गई है भाई। यहाँ पर आएगा 180 में से माइनस करेंगे ना तो यहाँ पर कितना आएगा 50 आएगा, 50 आएगा ना, 50 आएगा ये यहाँ पर, यहाँ पर 50 आ गया तो ये कितना आ जाएगा 130। तो यहाँ से कितनी एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आएगी 65। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। इस क्वेश्चन में देखते क्या दिया, इस क्वेश्चन में दिया गया है A B C is is similar to P R Q और उनके एरिया का रेशियो दिया है। जैसे ही एरिया वाले रेशियो का हम स्क्वायर रूट करेंगे तो हमें साइड का रेशियो पता चल जाएगा और हमें साइड बतानी है आर पी, आर पी यानी कि ये जो आर पी क्यू है उसका एरिया क्या है 9, तो यानी कि क्या है R P Q. R P Q में हमें क्या बतानी है, आर पी बतानी है। अब आर पी के करस्पॉन्डिंग कौन सी साइड है, आर पी के करस्पॉन्डिंग हमारी ये साइड है। देखो ये क्या है आर पी, ये जिसको मैंने हाईलाइट किया, तो इस दोनों ट्रायंगल में आगे क्या आएगा ए बी, तो हमें ऊपर क्या रखना है यहाँ पर ए बी रखना है, ए बी रखना है। इनका स्क्वायर रूट करेंगे टू इस टू थ्री, ऊपर आएगा ए बी, ए बी हमें दिया थ्री, आर पी, तो यहाँ से आर पी कितना निकल के आ जाएगा 4.5, क्योंकि नाइन ऊपर थ्री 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 ज़ा नाइन और नाइन का हाफ 4.5। आई होप, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पे 54 देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या दिया गया। इस क्वेश्चन में दिया गया A B C D is a quadrilateral, A B C D is a, A B C D is a quadrilateral such that A B is a diameter, quadrilateral है और ए बी क्या है डायमीटर है। This is a circle and this is a quadrilateral.
ऐसा बनेगा नहीं भाई, इसको हटाना ही पड़ेगा, हाथ से बनाना पड़ेगा। ये डायमीटर हो गया, ये क्वाड्रिलेटरल बनाना हमें, ठीक है। तो A B is a diameter, A B C D, ठीक है। ये क्वाड्रिले साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होगा जहाँ ए बी डायमीटर, तो सेंटर भी कहाँ कहीं यहीं लाई करेगा। And A D C, this angle हमें कितना दिया गया है, ये वाला एंगल हमें दिया गया है एक सौ अठारह। अब आपको ये वाला एंगल एक सौ अठारह दे दिया, इसका मतलब सामने वाला भी दे दिया, क्योंकि बी कैसे निकलेगा, बी निकलेगा वन एट्टी माइनस एक सौ अस्सी में से ही घटा देंगे एक सौ अठारह को, क्योंकि आमने सामने के एंगल को जोड़ने पे एक सौ अस्सी आता है। तो यहाँ से एंगल बी कितना निकल के आएगा, sixty two. This angle should be sixty two degree. अब देखो, अब हमसे पूछा है ए बी ए सी, इन दोनों को ज्वाइन करने पे क्या निकलेगा, ये बी ए सी, ये वाला एंगल हमें बताना है। आपको पता है ये वाला एंगल क्या होगा, ninety, this angle is ninety, this angle is ninety. तो ये ए कैसे निकलेगा, ये बी ए सी ये निकलेगा one eighty minus sixty two plus ninety, one fifty two, यानी कि twenty eight, this is twenty eight degree. अब चलते हैं नेक्स्ट पे भाई, फिफ्टी फाइव। इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या दिया गया है, काफ़ी बड़ा हो गया भाई ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखा perimeter of a right angle triangle, perimeter of a right angle triangle दिया गया है इसमें। तो सबसे पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। This is a right angle triangle A B C, इसको चैन देते हैं। इसमें दिया गया पेरीमीटर दे दिया, सारी साइड्स को जोड़ के दे दिया एक राइट एंगल ट्रायंगल की, और हाइपोटेनस ट्वेंटी सिक्स दे रखा है। हाइपोटेनस का मतलब ये वाली साइड कितनी दे रखी है, ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। और आपको बताना है एरिया कितना होगा, तो एरिया के लिए हमारे पास क्या होनी चाहिए, ये वाली साइड भी होनी चाहिए, क्योंकि ये एरिया निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, एच और बेस को मल्टीप्लाई करके आधा करना होता है हमें। ये दोनों साइड चाहिए, ये दोनों साइड हमें चाहिए ही चाहिए भाई, ये दोनों साइड हमें चाहिए चाहिए। अब देखते हैं कैसे करेंगे। जैसे ही आपने किसको देखा, जैसे ही आपने देखा ट्वेंटी सिक्स को, ट्वेंटी सिक्स को देखा आपने, तो ट्वेंटी सिक्स को आपने देखा तो आपने क्या ऑब्जर्व किया यहाँ से, तो आपने एक बात ऑब्जर्व की कि ट्वेंटी सिक्स का के साथ ट्रिपलेट बनता है, ट्वेंटी सिक्स के साथ क्या बनता है, ट्रिपलेट, और वो ट्रिपलेट होता है चौबीस, दस और छब्बीस का। और आपको कैसे पता यही ट्रिपलेट लगेगा, क्योंकि सभी को जोड़ने पे कितना आ रहा है सिक्सटी, सभी को जोड़ने पे कितना आ रहा है सिक्सटी, क्वेश्चन में दिया गया है पेरीमीटर इज सिक्सटी, तो ये कितना हो जाएगा हमारा चौबीस, ये हो जाएगा हमारा टेन। और एरिया कैसा निकलेगा, एरिया निकलेगा एरिया बराबर one upon two base into height, base ten and height twenty four, तो करेंगे तो यहाँ से एक सौ बीस हमारा क्या आ जाएगा perimeter, sorry area. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा भाई, इस क्वेश्चन को देखते हैं अब कैसे करना है।
इस क्वेश्चन में दिया गया है chord A B of a circle is produce to point P. Chord A B, तो हमें एक सर्कल बनाना है, दिस इज अ सर्कल। इस कॉर्ड ए बी को प्रोड्यूस कर दिया गया, कॉर्ड ए बी को क्या कर दिया हमने, प्रोड्यूस किया, कॉर्ड ए बी को प्रोड्यूस किया भाई, और कॉर्ड ए बी को प्रोड्यूस किया, ए बी को कहाँ पर प्रोड्यूस किया, chord A B, chord A B of a circle is produce to point P, P तक प्रोड्यूस कर दिया, such that P C is a tangent and C is a point on circle, P C C is a point on the circle, ठीक है, ये दिया गया, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन है अभी तक। तो हमें ए बी की वैल्यू बतानी है, तो हमें बतानी है किसकी वैल्यू, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, ए बी की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। और हमारे पास क्या क्या दिया, पी सी की लेंथ कितनी दे रखी है, ट्वेल्व सेंटीमीटर, और बी पी की लेंथ टेन सेंटीमीटर ये दे रखी है। तो मैं मान लेता हूँ इस ए बी को एक्स मान लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से ए बी बराबर कितना आ जाएगा, मान लिया मैंने एक्स, तो यहाँ से ए पी कितना निकल के आ जाएगा, ten plus ten plus x, ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास। तो एक थ्योरम यहाँ से लगती है, क्या लगती है थ्योरम, जब टेंजेंट और टेंजेंट दे रखी हो और कॉर्ड, टेंजेंट और सीकेंट, सॉरी सीकेंट होती है जो एक ट्रायंगल को दो जगह काटती है। तो थ्योरम यहाँ से क्या है, ये वाली थ्योरम ये बोलती है कि टेंजेंट का स्क्वायर पीसी का स्क्वायर मल्टीप्लाई बीपी और सीकेंट एपी, ये, ये हमारे पास थ्योरम होती है जो इस क्वेश्चन में लगेगी भाई, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। This is the theorem which is, which will be use in this question. तो पीसी की वैल्यू ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेल्व, और हमें ए, ए, बी पी कितना दे रखा है, बी पी दे रखा है टेन, ए पी कितना है ten plus x, four point four centimetre. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा यहाँ तक। इसमें आपको ये थ्योरम याद रखनी है भाई, इसमें आपको ये थ्योरम ध्यान में रखनी है जो लगी है। अब चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में क्या दी गई है देखते हैं। इस क्वेश्चन में दिया गया है ये क्वेश्चन है A B is a A B C is a triangle D is a point from A A से D is a point from A D is the sorry D is the median from A A D is the median A B कितनी दे रखी है? सिक्स ए सी कितनी दे रखी है? एट और लेंथ और बी सी भी दे रखी है कितनी? Ten length of A D median की लेंथ हमें निकालनी है। तो देखो इसका एक फॉर्मूला होता है, आपको मैं बताऊँ। हमें ए डी निकालनी है। ए डी क्या है? मीडियन तो हमें सबसे पहले हाफ करना है और फिर लगाना रूट ठीक है ए करना है हाफ करना, फिर रूट फिर यहाँ लगाना टू टाइम्स टू टाइम्स किसका? अब देख मीडियन मीडियन के इस तरफ क्या है? सिक्स सिक्स का स्क्वायर मीडियन के इस तरफ क्या है? एट प्लस एट का स्क्वायर मीडियन के दोनों मीडियन के दोनों तरफ वाली साइड का स्क्वायर और उसका सम और उनका टू टाइम्स माइनस मीडियन जिस साइड पर मिल रही है बीसी उसका स्क्वायर माइनस करेंगे। तो ए डी बराबर यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा? One upon two two hundred और यहाँ कितना आ जाएगा? Hundred one upon two hundred hundred का रूट टेन तो ये ए डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? फाइव तो A D is equal to five centimetre I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 58 इस क्वेश्चन में दिया गया है the base of a triangle is equal to the perimeter of a square the base of a triangle is equal to the perimeter of a square देखो, ये बेस किसके इक्वल है? एक स्क्वायर के पेरीमीटर के इक्वल है। और उसका डायगोनल हमें कितना दिया है? डायगोनल दिया सिक्स रूट टू तो डायगोनल हमें सिक्स रूट टू दिया है। तो आपको पता है डायगोनल कैसे निकलता है? डायगोनल निकलता है डायगोनल निकलता है हमारा डायगोनल डायगोनल बराबर साइड का ए मल्टीप्लाई रूट टू ठीक है तो डायगोनल दिया सिक्स रूट टू तो सिक्स रूट टू बराबर A root two A root two ध्यान रखना, किसी भी स्क्वायर या फिर ए, किसी भी स्क्वायर का क्या होता है डायगोनल टू कट जाएगा ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी टू ऐसा अब आप ये बताओ एक ऐसा स्क्वायर जिसकी साइड टू है उसका पेरीमीटर क्या हो जाएगा? फोर एट हो जाएगा। ठीक है। And height is equal to the side of a square side oh sorry ये तो गलत नहीं हो गया। मैं भी बोलूँ भाई इतना छोटा कहाँ से आ गया ये? ए सिक्स आएगा भाई सिक्स सिक्स फोर जा twenty four and height is nothing but six six तो एरिया कितना निकल जाएगा यहाँ से? एरिया निकल जाएगा half of twenty four multiply six seventy two चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
सिक्सटी नाइन्थ इस क्वेश्चन में देखते हैं क्या दिया गया। इस क्वेश्चन में दिया गया है P Q R S is a cyclic, P Q R S is a cyclic quadrilateral. Cyclic quadrilateral के लिए हमें बनाना पड़ेगा एक सर्कल। सर्कल के अंदर ही तो होता है cyclic quadrilateral. A B C D, P Q R S is a cyclic quadrilateral, P Q R S is a cyclic quadrilateral. ठीक है, इसमें दिया गया है angle P, angle P is four times R, angle R का क्या है फोर टाइम्स है एंगल पी, ये वन है तो ये कितना हो जाएगा फोर, तो इन दोनों को जोड़ने पे कितना आएगा फाइव यूनिट की वैल्यू वन एट्टी, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी seventy, thirty six, sorry thirty six four जा वन फोर्टी फोर, यहाँ पे आएगा थर्टी सिक्स। तो दोनों एंगल मैंने देखो फोर टाइम्स निकाल दिया मैंने और दोनों को जोड़ने पे एक सौ अस्सी आ रहा, कंडीशन भी सेटिस्फाई। तो दोनों एंगल कितने निकल गए वन फोर्टी फोर और थर्टी सिक्स, फोर टाइम्स भी है। अब देख ले, देखते हैं आगे क्या दिया गया। अब आगे दिया गया है and S is the, S is three times Q, S is three times Q, ये क्या है वन है, एस क्या थ्री टाइम्स है इसका थ्री, तो आपको पता है फोर यूनिट की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी वन एटी, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव थ्री ज़ा वन थर्टी फाइव, सॉरी क्या दिया S is three times, S is three times Q, three time बिल्कुल ठीक है, ये कितना आ जाएगा वन थर्टी फाइव और ये सिर्फ फोर्टी फाइव, आप देख सकते हो थ्री टाइम्स भी है, क्या है थ्री टाइम्स भी है थर्टी फाइव और ये, ये कितना आएगा फोर्टी फाइव। ठीक है, अब क्वेश्चन में पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा गया हमसे कि क्यू और आर का औसत क्या होगा, क्यू और आर का क्या औसत होगा, क्यू जमा आर बटे दो, क्यू कितना है हमारा फोर्टी फाइव और आर कितना थर्टी सिक्स, तो क्या नाम है पैंतालीस का आधा साढ़े बाईस और छत्तीस का आधा अट्ठारह, तो चालीस पॉइंट पाँच is our correct answer degree, ये option is our correct answer. हम चलते हैं नेक्स्ट पे। अब इस क्वेश्चन में देखते हैं the base of a triangle is equal to the, the base of a triangle is equal to the perimeter of a square. Square है, अरे यार ये क्यों बना दिया मैंने, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ट्रायंगल बना लेता हूँ बस मैं, वो भी आपको पेपर में बनाने की जरूरत नहीं होगी अगर आप अच्छे से अगर पढ़ के गए हो तो।
ए बी, ये भी क्यों बना दिया भाई, इसको भी छोड़ो। अब दिया गया है the base of a triangle, this is the base is equal to the perimeter of a square whose diagonal, एक, एक क्या नाम है, डायगोनल कितना दे रखा है स्क्वायर का, नाइन रूट टू, तो यहाँ से साइड कितनी निकल के आ जाएगी, साइड निकल के आ जाएगी नाइन, और उसका पेरीमीटर नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, पेरीमीटर निकल गया। अब क्या निकालना है, height is equal to the side of a square whose area, अब दूसरे स्क्वायर दूसरा, दूसरा स्क्वायर दिया उसका एरिया कितना है वन फोर्टी फोर, तो इस दूसरे वाले की साइड कितनी आ जाएगी ट्वेल्व। ये दूसरा था भाई, ये वाला दूसरा था और ये वाला दूसरा है, ठीक है। इसको एस फर्स्ट मान लेता हूँ और ये साइड टू आई है, ठीक है। दूसरे वाले की, दूसरे वाले के बारे में बात हो रही है। And height is equal to the side of a square whose area is one forty four and the height is twelve, ठीक है। अब क्या निकालना है, area of a triangle, area is equal, area is nothing but base into height, base is thirty six and height is twelve, cancel out करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, छत्तीस ठीक है कितना होता है दो सौ सोलह। आई होप आपको ये दस क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Thank you.